नमस्कार, मैं हूं गीतिका पांडे और आप देख रहे हैं मध्य प्रदेश का number one news channel Clean News MP। चलिए देखते हैं मध्य प्रदेश की सभी शाम तक की मुख्य खबरें फटाफट अंदाज में।
मध्य प्रदेश के मंदिरों में आज चलाया जाएगा स्वच्छता अभियान। 22 जनवरी को अयोध्या में राम मंदिर का प्राण प्रतिष्ठा समारोह रखा गया है। इस आयोजन को लेकर देश भर में उत्साह का माहौल देखा जा रहा है। इसी के चलते अब रविवार यानी आज मध्य प्रदेश के मंदिरों में भाजपा द्वारा स्वच्छता अभियान चलाया जाएगा। इस स्वच्छता अभियान में मुख्यमंत्री समेत सभी मंत्री और पार्टी के पदाधिकारी और कार्यकर्ता शामिल होंगे। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के आह्वान पर प्रदेश भर में पार्टी द्वारा यह अभियान चलाए जाने वाला है। मणिपुर से होगी राहुल गांधी की भारत न्याय यात्रा की शुरुआत। आज है पहला दिन। कांग्रेस की भारत न्याय यात्रा शुरू होने जा रही है। कांग्रेस नेता राहुल गांधी मणिपुर के लिए निकल गए हैं। भारत न्याय यात्रा की शुरुआत मणिपुर से हो रही है। राहुल गांधी 14 जनवरी 2024 यानी आज के दिन से मणिपुर के थेलाब जिले से अपनी भारत न्याय यात्रा की शुरुआत करेंगे। यह यात्रा सड़सठ दिनों तक चलेगी और 20 मार्च 2024 को मुंबई में इसका समापन होगा। यात्रा के दौरान राहुल गांधी 15 राज्यों के 110 जिलों में जाएंगे। उज्जैन फ्रीगंज गुरुद्वारे पहुंचे सीएम मोहन यादव, दी मकर संक्रांति और प्रकाश पर्व की बधाई। प्रकाश पर्व के मौके पर आज मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री मोहन यादव उज्जैन फ्रीगंज स्थित गुरुद्वारे पहुंचे। गुरुद्वारे पहुंचकर सीएम यादव ने कीर्तन किया, आशीर्वाद लिया और पावन पर्व की सभी को शुभकामनाएं दी। इस पर्व पर सीएम यादव ने सिखों के गुरुओं और भारतीय संस्कृति की रक्षा के प्रति गुरु परंपरा के अभिन्न योगदान को भी प्रणाम किया। यादव ने कहा कि जब जब देश को चुनौतियों का सामना करना पड़ा है, तब तक अत्यंत कष्ट सहते हुए भी गुरु परंपरा ने हमारी संस्कृति को धन्य किया है और भारत माता का मस्तक सदैव ऊंचा रखा है। इंदौर में आज होगी टी ट्वेंटी का हाई वोल्टेज मुकाबला। भारत और अफगानिस्तान के बीच होगी भिड़ंत। आज दूसरा टी ट्वेंटी इंटरनेशनल मैच जीतकर रोहित शर्मा की कप्तानी वाली भारतीय टीम अफगानिस्तान के खिलाफ सीरीज पर कब्जा कर लेगी। दोनों देशों के बीच दूसरा टी ट्वेंटी इंटरनेशनल मैच आज शाम सात बजे से इंदौर के होलकर स्टेडियम में खेला जाएगा, जहां बल्लेबाजों की तूती बोलती है। मोहाली में पहला टी ट्वेंटी इंटरनेशनल मैच जीतकर भारतीय टीम तीन मैचों की टी ट्वेंटी सीरीज में एक शून्य से आगे चल रही है। टीम इंडिया अगर इंदौर में जीत दर्ज करती तो सीरीज में दो शून्य से अजेय बढ़त हासिल कर लेगी। राजधानी में पहली बार मनाया जा रहा काइट फेस्टिवल, आसमान में उड़ेंगी बड़ी बड़ी पतंगे। मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल में आज से काइट फेस्टिवल शुरू होने जा रहा है। दो दिवसीय संक्रांति महोत्सव 14-15 जनवरी को मनाया जाएगा। इसमें 5 से 30 फीट तक की अलग अलग रंग रूप की पतंग उड़ाई जाएगी। संक्रांति उत्सव सूर्य को अर्घ देकर प्रारंभ होगा। भोपाल के एमवीएम मैदान में काइट फेस्टिवल शुरू होगा। गुजरात से आए कलाकार विशेष ज्वाइंट काइट उड़ाएंगे, जिनका आकार 5 से 25 फीट तक होगा। इनमें कार्टून, शेर और विभिन्न आकृतियों की पतंग प्रोफेशनल द्वारा उड़ाई जाएगी।
इंदौर नगर निगम केंद्र सरकार की मदद से बनाएगा मास्टर प्लान की सड़कें। आर्थिक संकट से जूझ रहा इंदौर नगर निगम अब शहर की बदहाल सड़कों और मास्टर प्लान की अधूरी सड़कों का काम पूरा करने के लिए केंद्र से मदद लेगा। निगम ने केंद्र को पत्र लिखकर 700 करोड़ रुपए की आर्थिक मदद मांगी है। पत्र में निगम ने कहा है कि शहर के विकास के लिए इन सड़कों का निर्माण पूरा करना जरूरी है, लेकिन मास्टर प्लान में स्वीकृत इन 28 सड़कों के निर्माण के लिए निगम के पास आर्थिक संसाधन नहीं है। निगम को मदद नहीं की गई तो इन सड़कों का निर्माण अधूरा रह जाएगा। एमपी में ग्वालियर, दतिया, रीवा की रातें ठंडी, अगले दो दिन मध्यम से घना कोहरा। मध्य प्रदेश में रविवार सुबह ग्वालियर, दतिया में घना कोहरा रहा। विजिबिलिटी 50 मीटर से कम रही। भोपाल, इंदौर, उज्जैन में तेज धूप है। प्रदेश में अगले दो दिन और मध्यम से घना कोहरा रहेगा। इसके बाद वेस्टर्न डिस्टर्बेंस की एक्टिविटी शुरू हो जाएगी। दिन में बादल रहेंगे। मौसम विभाग के अनुसार 16 जनवरी से वेस्टर्न डिस्टर्बेंस एक्टिव हो रहा है। इसकी वजह से दिन के तापमान में गिरावट आ सकती है, लेकिन रात का तापमान 12 से 15 डिग्री सेल्सियस के आसपास ही रहने का अनुमान है। उज्जैन में मकर संक्रांति स्नान के लिए शिप्रा के घाटों पर 140 जवानों के साथ 40 आपदा मित्र तैनात। मकर संक्रांति पर होने वाले पर्व स्नान को लेकर होमगार्ड ने सुरक्षा के पुख्ता इंतजाम किए हैं। 140 अधिकारी व जवानों के साथ 40 आपदा मित्रों को भी तैनात किया गया है। इसके अलावा 6 मोटर बोट और लाइफ जैकेट व लाइफ गार्ड के साथ रामघाट सहित सभी घाटों पर जवान मौजूद रहेंगे। सबसे ज्यादा रामघाट पर 45 जवानों की ड्यूटी लगाई गई है। सीएम मोहन यादव ने किया रेलवे ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट का भूमि पूजन। मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव ने सिंहस्थ 2028 को लेकर किए जाने वाले कामों, शिप्रा नदी शुद्धिकरण को लेकर संभागीय समीक्षा बैठक ली। वे विक्रम आदित्य संकुल भवन में महाकुंभ सिंहस्थ 2028 की तैयारियों के लिए विभिन्न विभागों द्वारा प्रस्तुत कार्य योजना की समीक्षा की। इसके बाद सीएम मकोड़िया आम में 100 करोड़ रुपए से बनने वाले रेलवे प्रशिक्षण केंद्र का भूमि पूजन किया। महिदपुर के डोंगला गांव में स्थित वराहमिहिर खगोलीय वेधशाला में विज्ञानियों के साथ बैठक करेंगे। जौरा के बजाय अब सीधे केलारस तक मेमू ट्रेन चलाने की तैयारी। ग्वालियर शिवपुर ब्रॉडगेज प्रोजेक्ट के अंतर्गत ग्वालियर से सुमावली तक जा रही मेमू ट्रेन का जौरा तक का विस्तार ओवरहेड इलेक्ट्रिसिटी लाइन के कार्य के निरीक्षण के कारण अटका हुआ है। वर्तमान में सुमावली तक ट्रेन दिन भर में तीन फेरे लगा रही है। पिछले दिनों रेल संरक्षा आयुक्त ने भी ट्रैक का निरीक्षण कर संतोष व्यक्त किया था, लेकिन ओएचई लाइन का निरीक्षण नहीं होने के कारण सुमावली से आगे ट्रेन नहीं बढ़ पा रही है। रेलवे ने लोकसभा चुनाव की आचार संहिता लगने से पहले ही केलारस तक मेमू ट्रेन के संचालन का प्लान तैयार किया था, लेकिन अभी जौरा तक भी ट्रेन नहीं चल पाई है।
तो ये थी शाम तक की मुख्य खबरें। रोजाना ऐसे ही मध्य प्रदेश से अपडेट रहने के लिए Clean News MP को अभी सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। धन्यवाद।